आचार्य जी, मैं प्रेम में हूँ और वो उसका मन बहुत अशांत रहता है, बहुत कुछ है मेरे लिए। उसके मन में अशांति रहती है तो मेरे मन में भी रहती है। कुछ निजी परिस्थितियाँ पारिवारिक भी हैं, कुछ तो मेरी वजह से ही भी कई बार अशांति होती है। तो क्या है, मतलब कैसे इससे बाहर निकला जाए, क्या करूँ ऐसा?
अपने प्रेम में से स्वार्थ कम करते जाओ। हम्म तुम प्रेम में हो, यही सबसे बड़ा इलाज है। और किसी इलाज की, उत्तर की, समाधान की तुमको ज़रूरत ही नहीं है। प्रेम खुद वो आग होती है जो सारी अशुद्धियों को जला देती है, है ना? लेकिन आग जिन लकड़ियों से उठ रही हो उनका सूखा होना ज़रूरी है, नहीं तो फिर आग में ही जान नहीं रहेगी, वो बस धुधुआती सी रहेगी। हम्म तो बड़े से बड़ा इलाज तुम्हें खुद ही मिला हुआ है, बस उस दवा को साफ रखो। दवा तुमने बिल्कुल ठीक चुनी है, पर मिलावटी दवाएं जानलेवा हो जाती हैं। प्रेम को निस्वार्थ रखो। प्रेम में जैसे ही अपने स्वार्थ की कामना आई, वो प्रेम प्रेम नहीं है अब, वो फिर मोल भाव हो गया, खरीदारी हो गई, हम्म छीना झपटी हो गई, फिर नोच खसोट शुरू हो जाती है, मुझे क्या मिला तुझे क्या मिला। प्रेम अगर शुद्ध है तो फिर तुम्हें और कुछ चाहिए नहीं। प्रेम ही ध्यान, प्रेम ही भक्ति, सब काम उसी से हो जाता है, पर शुद्ध होना चाहिए, नोच खसोट वाला नहीं। अगली बार जब भी कुछ उलझन हो, हम्म वाद विवाद हो, तो यही पूछना अपने आप से, ये सब कुछ मैं कहीं अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए तो नहीं कर रही?
प्रेम का अर्थ होता है खुद पीछे हटते जाना और अपने से कहीं ज्यादा महत्वपूर्ण किसी और को जगह देते जाना। प्रेम का मतलब होता है खुद छोटे होते जाना
सामने।
और कुछ ऐसा पा लेना जो बहुत बहुत जगह देने के काबिल हो,
और जब इतना करने के बाद भी ये लगता है कि हाँ, सामने वाले को तो कुछ मतलब ही नहीं हो रहा, तब
तो फिर वो इस काबिल ही नहीं है कि उसको जगह दी जाए।
हम तो अपने मन से पूरे हैं, हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं हर चीज़ में, बट सामने वाला ऐसा क्यों नहीं कर रहा?
प्रेम में मैंने दो बातें कही, तुम्हें स्थान खाली करना है किसी ऐसे के लिए जो बहुत बहुत बड़ा हो। अब तुम तो स्थान खाली किए जा रहे हो और दूसरे में बड़प्पन ही नहीं है, तो बात बनेगी नहीं ना। तो दोनों बातें एक साथ होनी चाहिए, भक्त भी होना चाहिए और भगवान भी होना चाहिए। भक्त को छोटे होते जाना है और भगवान को बड़ा होते जाना है।
इन दोनों में गुरु कहाँ गए? इन दोनों में गुरु की स्थिति कहाँ है?
गुरु गुरु दूर बैठा हंस रहा है, गुरु तुमको ले आया, गोविंद दियो मिला है, अब क्या करेगा, वो दूर खड़ा हंस रहा है। भक्त को भगवान के पास ले आया गुरु, अब क्या करेगा, क्या करेगा, वहां खड़ा हुआ है, कह रहा लो एक मामला और निपटा। गुरु का और क्या काम होता है, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो मिलाए, वो अपना काम कर चुका, अब तुम जानो, तुम्हारा भगवान जाने।
आचार्य जी, मुझे ये जानना है, जैसे हमारे लिए सही और गलत क्या होता है, हम कैसे जान सकते हैं? जैसे छोटे थे तो माँ से पूछ लिया, स्कूल में गए तो दोस्तों ने बता दिया, कॉलेज में गए तो पर्चियाँ डाल देते थे कि ये करना है या नहीं करना है। अब अनुमान लगाते हैं, तो ये कब तक चलता रहेगा सही?
जितना तुमको पता है उस पर चलो।
मैं तुमसे ये नहीं कह रहा हूं कि तुम्हें आखिरी और विशुद्धतम सत्य का पता होना चाहिए। अगर मैं तुमसे ये कह दूंगा तो बहुत बड़ी मांग हो जाएगी तुम्हारे ऊपर। मैं तुमसे कहूं कि तुमको पूर्ण सत्य का पता हो तभी आगे बढ़ना, तो तुम जरा भी आगे नहीं बढ़ पाओगे, क्योंकि पूर्ण सत्य का पता हो नहीं सकता। मैं तुमसे कह रहा हूं तुम्हें जितना भी पता है तुम उसके साथ तो इंसाफ करो। तुम्हारी समस्या ये नहीं है कि तुम्हें पूर्ण सत्य नहीं पता, तुम्हारी समस्या ये है कि तुम इतने डरे हुए हो कि जो तुमको पता भी है थोड़ा बहुत कि ठीक है, तुम उस पर भी नहीं चलते। बात समझ में आ रही है? तुम पूछ रहे हो कि ठीक क्या है, कैसे पता करें। मैं तुमसे पूछ रहा हूं जो तुमको पता ही है कि ठीक है, क्या उसको भी कर रहे हो? थोड़ा ठीक करके और ठीक का पता चलता है। बैठे बैठे आखिरी सत्य तुम्हें नहीं पता चल जाएगा। एक कदम बढ़ाओ तो अगले कदम का पता चलता है। तुम्हें आधा तिहा आंशिक मिश्रित जितना पता है उसका पालन तो करो। कल एक सज्जन से मैं बात कर रहा था, उनसे मैंने कहा था अष्टावक्र गीता पढ़ना। मैंने पूछा कितनी पढ़ी? बोले जरा भी नहीं। मैंने पूछा क्यों? बोले कुछ श्लोक समझ में नहीं आए। मैंने कहा कुछ तो समझ में आए थे। बात यह नहीं है कि अगर बीस श्लोक हैं तो तुमको बीस के बीस समझ में आए, तुमको बीस में से पांच समझ में आ रहे थे, इतने तो आते हैं। तुमने उन पांच को ही क्यों ना जपा? मेरी तुमसे ये बिल्कुल उम्मीद नहीं है कि तुम्हें बीस के बीस श्लोक समझ में आएंगे, कि तुम्हें पूर्ण सत्य समझ में आएगा। पर मेरी तुमसे ये उम्मीद जरूर है कि जितना तुम्हें समझ में आता है उसको मत उपेक्षा दो। जो दिख ही नहीं रहा उसके सामने तो तुम विवश हो। दिखा नहीं, गड्ढा था, गिर गए, पर आंखों देखी मक्खी तो मत निकलो।
समस्या ये नहीं है कि आंखें गड्ढा देख नहीं पाई इसलिए गड्ढे में गिर गई, कोई बात नहीं, गिर गए तो दिखा ही नहीं तो गिर गए, कोई अपराध थोड़ी ही हो गया। इंसान पैदा हुए हो, इंसान की दृष्टि सीमित है, गड्ढा नहीं दिखा तो गिर गए, कोई बात नहीं। लेकिन तुमने आंखों देखी मक्खी निगली तो ये तुमने अपराध किया। जो दिख रहा हो कम से कम उसे अनदेखा मत करो। मैं तुमसे कह रहा हूं जो तुम्हें दिख रहा है उसको क्यों झुठलाते हो? जो तुम्हें दिख रहा ही है उसके साथ छल क्यों करते हो? अनजाने में भूल हो जाए कोई बात नहीं, मैं तुमसे कह रहा हूं तुम जानबूझकर भूल क्यों करते हो? आंखों देखी मक्खी।